अध्याय पाँच, बल एवं गति के नियम, force and law of motion. दैनिक जीवन में हम अपने आसपास की विभिन्न वस्तुओं को देखें तो कुछ वस्तुएँ स्थिर अवस्था में लगती हैं और कुछ गतिशील। किसी स्थिर वस्तु को गति में कैसे लाते हैं? साइकिल चलाने के लिए पैडल चलाना पड़ता है। पैडल चलाना बंद कर देने पर उसकी गति धीमी हो जाती है। साइकिल को गति में रखने के लिए आपको फिर से पैडल चलाना पड़ता है। इस प्रकार गेंद को गति देने के लिए हम उसे ढकेल सकते हैं। गेंद को धकेलने पर क्या वो हमेशा के लिए गतिशील हो जाती है या थोड़ी देर में रुक जाती है? गेंद के रुकने का क्या कारण है? गेंद को गति देने के लिए हमें उसे धकेलना पड़ता है और फिर वह धीरे धीरे रुक जाती है। गतिशील गेंद कैसे रुकती है? क्या वह अपने आप ही रुक जाती है अथवा कोई कारक जो उसे रोक रहा है? पूर्व में हमने पढ़ा है कि किसी वस्तु के स्थिर अवस्था अथवा गति अवस्था में परिवर्तन लाने के लिए बाह्य कारक की आवश्यकता होती है, जिसे हम बल कहते हैं। क्रियाकलाप एक। इस क्रियाकलाप में हमें चिकनी लकड़ी का एक गोलाकार टुकड़ा या बॉल, लकड़ी के दो पट्टे एक मीटर और 30 सेंटीमीटर लंबाई के, प्लास्टिक की ट्रे, रेत, तेल की ज़रूरत है। छोटे लकड़ी के पट्टे को 45 डिग्री कोण पर झुकाकर एक नत समतल बनाएँ। लंबे पट्टे को नत समतल के नीचे भाग से सटाकर रखें। गुटके को नत समतल के ऊपरी भाग पर रखकर सरकाएँ। गुटके द्वारा लंबे पट्टे पर तय की गई दूरी मापें। अब लंबे पट्टे को हटाकर उसके स्थान पर रेत से भरी ट्रे रखें। पुनः गुटके को नत समतल के ऊपरी भाग से सरकाएँ और रेत से भरी ट्रे पर गुटके द्वारा तय की गई दूरी मापें। उक्त क्रिया को एक चिकनी प्लास्टिक की ट्रे और फिर किसी ऐसी सतह जो तेल लगाने से और ज़्यादा चिकनी हो जाए पर करें। प्रत्येक क्रिया में गुटके द्वारा इन समतलों पर तय की गई दूरी मापें।
बच्चों, आपके घरों में ज़मीन पर कभी पानी या तेल के गिरने से आप उसमें फिसल कर गिरे हैं? पक्का आप में से कोई ना कोई तो गिरा होगा, क्योंकि मैं भी गिरी हूँ। इसके अलावा जब हम सड़क पर चलते हैं या अपने घर पर चलते हैं और नदी के किनारे रेत पर चलना पड़े, तो क्या दोनों में आपने कोई अंतर महसूस किया है? या सड़क पर हम साइकिल चला रहे हो और सड़क पर रेत पड़ी हो, उस पर जब साइकिल चलाना पड़ता है तो लगता है मानो साइकिल कितनी भारी हो गई है, आगे बढ़ ही नहीं रही है। इन सभी घटनाओं के पीछे क्या कारण है?
आप और हम ये जानते हैं कि कोई भी वस्तु जब गति करती है तो उसके अवरुद्ध में एक बल कार्य करता है। उस बल को हम घर्षण बल कहते हैं। लेकिन क्या सतहों की प्रकृति अलग अलग होने से वह भी घर्षण बल के मन को प्रभावित करती है? ये सवाल मुझे बहुत परेशान कर रहा है। पक्का आपको भी ये सवाल परेशान कर रहा होगा। क्यों ना इसके लिए हम एक प्रयोग करें। हम इसके लिए एक वस्तु को अलग अलग प्रकृति वाली सतहों पर डालकर देखेंगे और देखेंगे कि वस्तु जो दूरी तय कर रही है, क्या उसके मान में कोई प्रभाव आ रहा है? तो चलिए इस प्रयोग को करते हैं। इस प्रयोग के लिए हम टेनिस बॉल को यूज़ करते हैं और इस टेनिस बॉल को हम, ये जो प्लेट आपके सामने है, ये एक निश्चित ऊंचाई पर रखी गई है। इससे लुढ़का कर देखेंगे कि हमारी ये बॉल कितनी दूरी तय करेगी। पर उस दूरी का मापन भी करना होगा, जिसके लिए हमने यहाँ पर स्केलिंग कर रखी है। देखिए, यदि मैं इसे ज़ीरो फीट मान लूँ तो ज़ीरो फीट से यहाँ पर पाँच फीट, ये दूरी हमारी हुई दस फीट, ये पंद्रह और बीस फीट। बीस फीट तक की स्केलिंग हमने कर रखी है। अब हम इस टेनिस बॉल को लुढ़का कर देखेंगे। चलिए बच्चों, हम टेनिस बॉल को यहाँ से लुढ़का देते हैं। देखें ये कितनी दूरी तय करती है। देखें हमारी बॉल ने कितनी दूरी तय कर ली है। पाँच फीट तो इसने क्रॉस कर लिया। पाँच फीट से आगे ये कितनी बढ़ी है, इसका भी मापन कर लेते हैं। पाँच फीट के बाद ये आ रहा है अट्ठारह इंच, इसका मतलब डेढ़ फीट और पाँच फीट और डेढ़ फीट, साढ़े छह फीट इस बॉल ने दूरी तय की है। बच्चों, चलो अब हम इस सतह को थोड़ा चिकना कर लेते हैं। इसके लिए मेरे पास ये तेल है और ब्रश की सहायता से मैं सतह पर थोड़ा तेल लगाकर इसे चिकना कर लेती हूँ। चलिए इस तेल लगी चिकनी सतह पर हम पुनः बॉल को लुढ़काते हैं और समान ढाल से हम इस बॉल को लुढ़का रहे हैं। देखिए तो बॉल ने कितनी दूरी तय की है। चलिए इसका पुनः मापन कर लें, क्योंकि पिछली बार से ये ज़्यादा दूर दिखाई दे रही है। पाँच फीट तो इसने क्रॉस कर दिया, आगे और कितनी बढ़ी है इसका मापन कर लिया जाए। हम देख रहे हैं कि ये ओके, ये तीन फीट और आगे है, इसका मतलब पाँच फीट और तीन फीट, कुल आठ फीट बॉल ने दूरी तय की है। तो बच्चों, अब हमने इस सतह पर थोड़ी सी रेत डाल दी है और सतह को रेतीला बना दिया है। इस पर बॉल को डालकर देखते हैं कि इसके द्वारा कितनी दूरी तय होती है। ढाल अभी भी हमारा समान ढाल है और हमने ये बॉल डाल दी। अरे, ये तो यहीं पर आकर रुक गई है। चलिए इसका मापन कर लें कि इसने कितनी दूरी तय की है।
इसके द्वारा ये देखिए, केवल दो फीट दो फीट की दूरी बॉल ने रेतीले सतह पर तय की। बच्चों, हमने यह देखा कि अलग अलग प्रकृति वाली सतह पर बॉल ने अलग अलग दूरी तय की। जैसे कि जब सामान्य सतह पर बॉल लुढ़की तो साढ़े छह फीट, रेत पर केवल दो फीट और चिकनी सतह होने पर बॉल द्वारा आठ फीट की दूरी तय की गई थी। तो अलग अलग सतहों पर बॉल द्वारा अलग अलग दूरी तय करने का कारण क्या था? इसके पीछे कारण यह है कि जब चिकनी सतह पर बॉल चल रही थी तो उस पर घर्षण बल कम लग रहा था, जिसके कारण बॉल ने अधिक दूरी तय की। परंतु रेतीली सतह पर घर्षण बल का मान अधिक था और बॉल द्वारा तय की गई दूरी भी कम हो गई थी। तो घर्षण बल का मान जो होता है, वह सतहों की प्रकृति से प्रभावित होता है।
इस क्रियाकलाप के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करें। पहला, क्या गुटके ने सभी सतहों पर समान दूरी तय की? दूसरा, गुटके द्वारा तय की गई दूरियों को भिन्न भिन्न सतहों के अनुसार क्रम में जमाएँ। तीसरा, किस स्थिति में गुटके ने सबसे ज़्यादा दूरी तय की और क्यों? पूर्व कक्षाओं में हम घर्षण बल के बारे में पढ़ चुके हैं, जो वस्तु की गति को रोकता है। घर्षण बल का मान सतहों की प्रकृति के अनुसार बदलता रहता है। जिन सतहों पर घर्षण बल कम होता है, उन पर वस्तु अधिक दूरी तय करती है। इसके आधार पर बताएँ कि उक्त क्रियाकलाप में किस सतह पर घर्षण बल का मान सबसे कम था। जैसा कि हमने देखा, जिन सतहों पर घर्षण बल का मान सबसे कम होता है, उस पर वस्तु अधिक समय तक गति की अवस्था में रहती है। सोचिए, यदि सतह पर घर्षण बल का मान शून्य हो तो क्या वस्तु कभी रुकेगी? गैलीलियो का कहना था कि किसी बाह्य अवरोधक बल की अनुपस्थिति में क्षैतिज तल पर गति करती हुई वस्तु नियत वेग से लगातार गति करती रहेगी। और इसी तरह यदि कोई वस्तु विराम में है तो जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करेगा, तब तक वह उसी अवस्था में रहेगी। अतः हम कह सकते हैं कि वस्तु अपनी स्थिति, गति या विराम में तब तक बनी रहती है, जब तक कि कोई बाह्य बल उसकी स्थिति में परिवर्तन उत्पन्न न करे। इसे जड़त्व कहते हैं। जड़त्व के कई उदाहरण हम अपने दैनिक जीवन में देख सकते हैं। जैसे चलते वाहन में एकाएक ब्रेक लगाने पर उसमें बैठा व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है और वाहन में पड़ी वस्तुएँ आगे की ओर सरकती हैं। आपने भी ऐसा महसूस किया होगा? ऐसी परिस्थिति के कुछ और उदाहरण दें। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है?
चलते वाहन में बैठा व्यक्ति वाहन के साथ गतिशील अवस्था में होता है। वाहन के रुकने पर उसके शरीर का निचला भाग जो सीट के साथ है, जल्दी स्थिर अवस्था में आ जाता है, परंतु जड़त्व के कारण ऊपर का भाग गतिशील ही बना रहता है। अतः वाहन में बैठा व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है। आप यह भी बता सकते हैं कि वाहन के एकाएक चलने पर शरीर पीछे की ओर क्यों झुक जाता है?